सो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा कि एक कंपनी क्या होती है, उसकी कुछ हिस्ट्री पढ़ ली हमने, कुछ डेफिनेशंस के बारे में बात कर ली। क्यों ना अब हम फीचर्स के बारे में बात करें। Yes, hello and welcome back to the channel Padhaku Log। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कंपनी के मेन फीचर्स के बारे में। When I say main features, इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि तीन चार फीचर्स पढ़ा के हम खत्म कर देंगे स्टोरी को। नो, हम कंपनी के सारे फीचर्स को डिटेल वे में with the help of examples पढ़ेंगे इसी एक वीडियो में। सो, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप कंपनी के फीचर्स को अच्छे तरीके से समझ सकें।
जब हम बात करते हैं कंपनी के फीचर्स के बारे में तो वो एक या दो नहीं हैं, वो हैं बहुत सारे। ये जितने भी आप पॉइंट्स देख रहे हैं ये सारे कंपनी के फीचर्स हैं, जिसमें है corporate personality, limited liability, perpetual succession, separate property, transferability of shares, capacity to sue and be sued, contractual rights, limitation of action, separate management, voluntary association for profit, termination of existence. अब आप बोलेंगे मैम इतने सारे फीचर्स, तो यस बेटा इतने सारे फीचर्स, और ये सारे हमें बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं हम हमारे फर्स्ट फीचर के साथ, जो कि है कॉरपोरेट पर्सनालिटी। ये बोलते हैं being a separate legal entity it bears its own name and acts under a corporate name. ये बोलते हैं कि कंपनी खुद के नाम से जानी जाती है। मतलब जैसे कि मैं बोलूँ अगर मैंने कोई कंपनी खोली है तो मैं उसे ये नहीं बोलूँगी कि it's Payal's company, no. ये बोलते हैं कि कंपनी चाहती है मेरा खुद का एक नाम हो, फॉर से एक्स वाई जेड कंपनी, तो ये उसका खुद का नाम है। तो हर कंपनी अपना खुद का नाम रखती है and at the same time इसकी खुद की एक सील होती है। ये जितने भी असेट्स होल्ड करती है वो अपने नाम पे करती है और जितनी भी लाइबिलिटीज लेनी होती हैं वो भी खुद के नाम पे ही लेती है। तो कॉरपोरेट पर्सनालिटी के चलते हुए, क्योंकि लॉ में इसकी क्या हो जाती है, एज एन इंडिविजुअल पहचान हो जाती है, तो इसको मौका मिल जाता है अपना खुद का नाम रखने का, अपने खुद की पहचान रखने का, अपने खुद के नाम पे असेट्स रखने का, अपने खुद के नाम पे लाइबिलिटीज रखने का, अपने खुद के नाम पे एक सील कैरी करने का। तो ये सारे राइट्स इसको लॉ ने दिए हुए हैं क्योंकि ये एक कॉरपोरेट पर्सनालिटी होल्ड करती है।
याद है ना, मैंने अभी आपको बताया था आर्टिफिशियल पर्सन। अब एक जीता जागता इंसान खुद का नाम रखता है, खुद के असेट्स ले सकता है, खुद की लाइबिलिटीज ले सकता है। तो कंपनी भी तो लॉ की नज़र में इंसान ही है, तो वो ये सब क्यों नहीं कर सकती? तो कंपनी भी बाकायदा ये सारे काम करती है। Its assets are separate and distinct from those of its members. अगर कभी मेंबर खड़े होके बोले कि कंपनी के असेट्स तो हम सबके असेट्स हैं, तो कंपनी बोले कि बेटा ऐसी गलतफहमी में बिल्कुल मत रहना, ये जितने भी असेट्स तुम्हें दिख रहे हैं ना कंपनी में, या जितनी भी लाइबिलिटीज़ दिख रही हैं, ये मेरी खुद की हैं, तुम मेंबर्स का इससे कोई लेना देना नहीं है। The shareholders are not the agents of the company and so they cannot bind it by their acts. ये बोलते हैं कि जो शेयर होल्डर्स हैं, जिन्होंने अपने पैसे लगाए हुए हैं, जो ऑनर्स हैं कंपनी के, वो सब कंपनी के एजेंट्स नहीं होते कि कंपनी के बिहाफ पे कोई काम करके आ रहे हैं या फिर कुछ खरीद के आ रहे हैं। कंपनी ऐसी कोई भी परमिशन उन्हें नहीं देती है। आप बस इमेजिन कीजिए कि कंपनी एक जीता जागता इंसान है जो अपनी खुद की सुरक्षा, अपने खुद के असेट्स, अपनी खुद की लाइबिलिटीज़ खुद के नाम पे होल्ड कर सकता है। बस अब बात करते हैं हम हमारे सेकंड फीचर के बारे में, जो कि है सेपरेट प्रॉपर्टी। देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि लॉ की नज़र में कंपनी की एज एन इंडिविजुअल पहचान होती है। लॉ क्या बोलता है कि कंपनी तो एक इंसान है हमारे लिए, जैसे बाकी सब इंसान होते हैं जीते जागते, वैसे कंपनी है। तो ऐसे में कंपनी को भी मौका मिल जाता है खुद के नाम पे असेट्स रखने का और खुद के नाम पे ही लाइबिलिटीज होल्ड करने का। अगर कोई भी इंसान शो करता है कि नहीं तुम्हारे असेट्स हमारे हैं, जैसे कि डायरेक्टर या फिर शेयर होल्डर कभी भी कंपनी को ऐसा बोलें कि ये तो सारे असेट्स हमारे हैं, तो कंपनी बिल्कुल इसी प्रकार से गुस्सा करती है जैसे इसकी प्लेट से किसी ने कुछ चोरी करने की कोशिश की हो। ये बोलती है मेरे असेट्स हैं, मेरी लाइबिलिटीज़ हैं, मैं खुद देख लूँगी, आप में से किसी को इंटरफेयर करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो कंपनी की जितनी भी प्रॉपर्टी होती है वो उसके खुद के नाम पे होती है। ये हुआ separate property. Now let's talk about perpetual succession. इसमें मैं आपको एक गाना याद दिलवाना चाहूँगी, कोई आए कोई जाए, कंपनी किसी से कम नहीं। कंपनी का असूल यही रहता है कि इससे किसी के आने जाने से फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो कुछ बच्चे होते हैं ना फैमिली में बिल्कुल निर्मोह से, जिनको किसी के आने की खुशी नहीं होती और किसी के जाने का गम भी नहीं होता। तो कंपनी भी बिल्कुल ऐसे निर्मोही इनसेंसिटिव ऑर्गेनाइजेशन है जिसको किसी के आने जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई शेयर होल्डर आए, कोई शेयर होल्डर जाए, कोई डायरेक्टर आए, कोई डायरेक्टर जाए, कोई मर भी जाए तब भी इसे फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसे तो अपने आप से ही मतलब है सिर्फ और सिर्फ, बिल्कुल सेल्फ ऑब्सेस्ड लड़कियों जैसे।
तो ये बोलते हैं एक इनकॉर्पोरेटेड बॉडी को किसी के भी आने जाने से फ़र्क नहीं पड़ता है। उसका रजिस्ट्रेशन किसने किया है? लॉ ने किया है। उसको क्रिएट किसने कराया है? लॉ ने करवाया है। तो लोगों के आने जाने से वैसे भी उसे क्या ही फ़र्क पड़ेगा। सो, ये बोलते हैं कि कंपनी एक सेपरेट लीगल पर्सन है जिसको किसी की डेथ से, डिपार्चर से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर तुम्हें कंपनी को ख़त्म करना है तो जैसे तुमने लॉफुली उसकी शुरुआत करी थी वैसे ही लॉफुली उसे बंद करवाना पड़ेगा। तो ये दोनों डायलॉग से आप इजीली याद रख सकते हैं परपेचुअल सक्सेशन को कि किसी के आने जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई आए कोई जाए, कंपनी किसी से भी कम नहीं होगी। Now let's move to another point, that is transferability of shares. सबसे पहले तो इस शब्द शेयर को समझते हैं हम, ये क्या है। देखिए, कंपनी कोई छोटी मोटी ऑर्गेनाइजेशन तो होती नहीं है, बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है और बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए लगता है बहुत सारा कैपिटल, बहुत सारा पैसा। अब ये एक्सपेक्ट करना कि ये सारा का सारा पैसा एक ही इंसान लेके आएगा, ये तो बहुत बेवकूफ़ी वाली बात हो जाएगी। तो कंपनी ने क्या किया, कंपनी ने अपने कैपिटल को पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। जैसे आप देख रहे हैं ना यहाँ पे कि पिज़्ज़ा स्लाइसेस में क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। टुगेदर है तो उसे हम क्या बोलते हैं, पिज़्ज़ा बोलते हैं, लेकिन जब वो शेयर में चला जाता है तो उसे बोलते हैं पिज़्ज़ा स्लाइस। तो यहाँ पे कैपिटल मतलब पूरा का पूरा पैसा, लेकिन जब हम उसे पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं तो वो बन जाता है शेयर। बिल्कुल पिज़्ज़ा के एग्जाम्पल से ही याद रखिएगा, पूरा है तो कैपिटल, अधूरा है तो share. So it says the capital of company is divided into parts, जिसको हम बोलते हैं शेयर्स। ये शेयर्स मूवेबल प्रॉपर्टी होते हैं जो कि ईजिली खरीदे और बेचे जा सकते हैं। और स्टॉक एक्सचेंज एक ऐसी प्लेस होती है जहाँ पे हम आराम से स्टॉक को मतलब शेयर्स को बेच सकते हैं या खरीद सकते हैं। बट बात फिर से वही आ जाती है कि ट्रांसफरेबिलिटी ऑफ शेयर्स का क्या मतलब बनता है। देखिए, ये एक इंसान था जो कि बहुत रईस था, बहुत रईस। जब ये बहुत रईस था तो इसने अपने लिए खरीदे कुछ शेयर्स, लेकिन वक्त की मार पड़ी और ये बेचारा बन गया गरीब, इसके सारे पैसे चले गए। अब इसने सोचा यार खाने पीने के लिए पैसे कहाँ से लाऊं, तो इसको याद आया कि मैंने तो एक्स वाई जेड कंपनी के बहुत सारे शेयर्स परचेज करके रखे हुए थे, मैं उन सारे शेयर्स का मालिक था, तो मतलब क्या था, मैं शेयर होल्डर अभी भी हूँ। क्यों ना मैं उन शेयर्स को किसी और को दे दूं और उससे पैसे ले लूं।
बस जैसे ही दिमाग चला, इस इंसान ने वो शेयर स्टॉक एक्सचेंज में बेच दिए और बहुत सारे पैसे लेके फिर से अमीर बन गया। सो, इस स्टोरी से हमें क्या समझ में आया? इस स्टोरी से हमें ये समझ में आया कि अनलाइक पार्टनरशिप, जहाँ पे आप अपना शेयर ऐसे किसी को भी दे नहीं सकते बाकी सब पार्टनर से बिना पूछे, यहाँ पे ऐसा नहीं होता। कंपनी में आप जो भी शेयर होल्ड करते हैं आप उसे कभी भी कैसे भी बेच सकते हैं। इतनी आज़ादी आपको मिली हुई है कंपनी के द्वारा। Now let's move to another point, that is capacity to sue and be sued. इस शब्द का मतलब क्या होता है? इस शब्द का मतलब होता है किसी पे केस करना। तो capacity to sue and be sued का मतलब है कि क्योंकि लॉ की नज़र में कंपनी क्या है, एक पर्सन है। अब नॉर्मल पर्सन को कभी भी किसी से कोई दिक्कत होती है तो वो उसे कहाँ लेके जाता है? कोर्ट में लेके जाता है। तो कंपनी को भी अगर किसी के साथ कोई भी दिक्कत होगी तो वो उसे कोर्ट में घसीट सकता है, एंड वाइस वर्सा, मतलब किसी और इंसान को भी कंपनी से अगर कोई दिक्कत होगी तो उसे बाकायदा कोर्ट लेके जा सकते हैं, उनके ऊपर केस कर सकते हैं। So company being a body corporate can be sued and can sue in its own name. खुद के नाम पे ही केस होगा, ये नहीं कि तुम शेयर होल्डर हो तो तुम फंस जाओगे, तुम्हारे नाम पे केस हो जाएगा, नहीं, कंपनी के नाम पे ही केस होगा। ये बोलते हैं कि भैया देखो, जब असेट्स तुम अपने नाम पे होल्ड कर रहे थे, लाइबिलिटीज तुम अपने नाम पे होल्ड कर रहे थे, तो भाई केस हो रहा है तो वो भी तो अपने नाम पे ही रखो, वो दूसरों के नाम पे रखने का क्या मतलब बनता है। तो कंपनी जितने भी केसेस करती है खुद के नाम से करती है, और जितने भी केसेस इसके ऊपर होते हैं इसके नाम से ही होते हैं। चलिए, तो लगे हाथ मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि यहाँ पे जो केसेस के नाम होते हैं उसमें भी कंपनी का नाम इंक्लूडेड होता है। जैसे कि नॉर्मल अगर केस होगा राम और श्याम के बीच में तो वो केस ऐसे लिखा जाएगा राम वर्सेस श्याम। लेकिन when it comes to company, case होता है TVS employees federation versus TVS and sons limited. Yes, this is the name of the company. तो केस के नाम में भी कंपनी का नाम इंक्लूड होगा क्योंकि कंपनी उसकी सेकंड या फर्स्ट पार्टी होगी और जो भी पार्टी होती है उनका नाम तो केस में आता ही है, unless and until it is a criminal case जहां पे हम स्टेट का नाम लिखते हैं। सो, ये हो गया capacity to sue and be sued. चलिए let's talk about contractual rights now. देखिए पार्टनरशिप में कैसे होता है कि एक पार्टनर जाता है, सामने वाली पार्टी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करके आता है और पूरी पार्टनरशिप को बाइंड कर देता है, मतलब सब पार्टनर्स को बाइंड कर देता है कि सबको अब उस कॉन्ट्रैक्ट का पालन करना पड़ेगा।
लेकिन कंपनी के केस में ऐसा नहीं होता। कंपनी बोलती है कॉन्ट्रैक्ट मेरा है तो मेरे ही नाम से होगा, कोई और मेरे बिहाफ पे वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। सो कंपनी के जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं वो कंपनी के नाम से होते हैं। जैसे कि मैं बोलूं कि अगर मान लीजिए ये है कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर इसको जाके साइन करके आने वाले हैं, तो ऐसे में यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट में कंपनी का ही नाम लिखा जाएगा। Company X Y Z signed a contract with A B C इंसान। सो कॉन्ट्रैक्ट पे भी इनका खुद का ही नाम होता है। इस सबसे आप समझ गए होंगे कि कंपनी कितनी पर्टिकुलर होती है कि हर एक चीज पे उसका खुद का नाम आना चाहिए। So it says company being a separate legal entity, क्योंकि लॉ की नज़र में इसकी पहचान एज एन इंडिविजुअल है, एज एन आर्टिफिशियल पर्सन है, तो ये अपने मेंबर से अलग है और ये जो भी कॉन्ट्रैक्ट करती है ये खुद के नाम पे करती है, मेंबर्स के नाम पे वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते हैं, ना ही मेंबर्स द्वारा किए हुए कॉन्ट्रैक्ट इसको बाइंड करते हैं। कंपनी द्वारा ऑथराइज पर्सन ही सिर्फ कंपनी के बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकता है। ऐसे कोई भी रैंडम इंसान जाके या कोई भी मेंबर जाके कंपनी के बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट साइन करके नहीं आ सकता है। चलिए, कॉन्ट्रैक्चुअल राइट्स में सिर्फ इतना ही था। Now let's talk about limitation of action. See, company जो होती है ना वो अपने एमओए के बेसिस पे चलती है, that is memorandum of association. Company क्या-क्या कर सकती है, कितना कितना कर सकती है, ये सब कुछ एमओए में मेंशन्ड होता है। इसके थ्रू ही कंपनी को पावर्स मिलती हैं। और ऐसे सिनेरियो में ये बोलते हैं कि आप वो सारे काम कर सकते हैं जो एमओए में लिखे हुए हैं, लेकिन अगर कोई काम ऐसा है जो एमओए के बाहर आता है, ऐसा काम कंपनी नहीं कर सकती है। और अगर कभी कंपनी ने ट्राई भी किया तो वो काम वॉइड डिक्लेयर हो जाएगा, गलत डिक्लेयर हो जाएगा, अल्ट्रा वायर्स डिक्लेयर हो जाएगा। अल्ट्रा वायर्स का मतलब क्या होता है? मतलब अपनी पावर्स के बियॉन्ड एक्ट करना। तो कंपनी के ऊपर लिमिटेशन है कि वो सिर्फ उतना ही काम कर सकती है जो कि एमओए में मेंशन्ड है, उसके बियॉन्ड वो कभी भी नहीं जा सकती है। A company cannot go beyond the power stated in MOA. The MOA of the company regulates the power and fixes the object of the company. ये कंपनी की पावर्स को रेगुलेट करती है and at the same time उसके जो ऑब्जेक्ट्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनको फिक्स करती है। क्या?
MOA, that is memorandum of association. ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है कंपनी का। अगर आप इसे फॉर द फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे चल के इसी चैप्टर में हम एमओए को अच्छे से स्टडी करने वाले हैं कि उसमें क्या-क्या आता है, कैसे कैसे आता है, कब लिखा जाता है, कौन साइन करता है, तो वो सारी चीज़ें इसी पर्टिकुलर चैप्टर में होंगी। चलिए अब बात करते हैं हम सेपरेट मैनेजमेंट के बारे में। ये क्या बोलते हैं? देखिए, ये बात तो किसी से छिपी नहीं है कि कंपनी में जो भागदौड़ संभालते हैं, जो मैनेजमेंट कहलाए जाते हैं, वो होते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, लेकिन जिसका पैसा लगता है वो होते हैं शेयर होल्डर। यस, पैसा कंट्रीब्यूट करता है शेयर होल्डर, लेकिन कंपनी को चलाने का काम करता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। तो ऐसे में हम बोल सकते हैं कि ऑनरशिप से हमारी मैनेजमेंट क्या है, डिफरेंट है। ऑनरशिप तो लाई करती है किसके पास, शेयर होल्डर्स के पास, लेकिन मैनेजमेंट लाई करती है किसके पास, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास। तो management is different from what, the ownership. तो ये बोलते हैं the members may derive profits without being burdened with the management of the company. ये बोलते हैं देखिए कितनी बढ़िया बात है, मतलब शेयर होल्डर को सिर्फ पैसा लगाना है और पीछे बैठ के पूरा सीन देखना है। ऐसे मानिए आप फिल्म देख रहे हैं, फिल्म के लिए आपने पैसे दिए हुए हैं और आप गारंटेड एंजॉयमेंट घर लेके जाएंगे। शेयर होल्डर बिल्कुल ऐसा ही करते हैं, ये जाते हैं कंपनी में टिकट के नाम पे पैसे फेंकते हैं, शेयर्स खरीद लेते हैं और बैक सीट पे बैठ के आराम से रिलैक्स करते हैं। जो भी मैनेजमेंट है, जो भी डे टू डे एक्टिविटीज हैं, वो सारी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर संभालते हैं उनके बिहाफ पे। लेकिन उसके बावजूद अगर प्रॉफिट होता है कंपनी को तो वो भी शेयर होल्डर्स के हिस्से में आता है। तो शेयर होल्डर्स मैनेजमेंट से अलग रहते हैं और उनको मैनेजमेंट का बर्डन नहीं संभालना पड़ता है। चलिए एक और फीचर डिस्कस कर लिया हमने। अब हम बात करते हैं वॉलंटरी एसोसिएशन फॉर प्रॉफिट्स के बारे में। ये बोलते हैं कि जो हमारी कंपनी है ना, ये एक वॉलंटरी एसोसिएशन है। किसी ने जबरदस्ती पकड़ पकड़ के नहीं लाया है लोगों को कि आप आइए इस कंपनी में पार्टिसिपेट कीजिए, नहीं, ये खुद से आए हैं कि भैया हमें इस कंपनी का पार्ट बनना है, ऑनर बनना है, एक काम कीजिए हमें तो शेयर बेच दीजिए। और ये सारे लोग क्यों आए हैं कंपनी में वॉलंटरी वे में? क्योंकि इनको कमाना है प्रॉफिट। तो बिल्कुल ऐसे होता है कि कंपनी में प्रॉफिट होता है और ऐसे बांटा जाता है शेयर होल्डर्स को। बट द क्वेश्चन अराइजेस कि क्या सारा का सारा प्रॉफिट हम ऐसे ही बांट देते हैं? मतलब पूरा का पूरा प्रॉफिट जो भी कंपनी ने कमाया है एक पर्टिकुलर साल में, हम ऐसे ही उड़ा देते हैं जैसे ये भाई साहब उड़ा रहे हैं? तो उसका आंसर है नहीं।
हम कुछ पैसा अपने फ्यूचर के लिए, मतलब कंपनी के फ्यूचर के लिए सेव भी करते हैं। जैसे हम घर पे करते हैं ना, पिगी बैंक में कुछ पैसा सेव कर लिया, बाकी की टॉफी चॉकलेट समोसा खा लिया। यहाँ पे भी कंपनी में जितना भी प्रॉफिट आता है उसका एक पार्ट सेव होता है रिजर्व्स के नाम पे फ्यूचर के लिए, कि कंपनी को मान लीजिए आगे कोई नुकसान भुगतना पड़ गया, मान लीजिए कंपनी को पैसे की आवश्यकता पड़ी है क्योंकि उसको अपने आप को एक्सपैंड करना है, या सौ कारण और हो सकते हैं जिसमें हो सकता है कि कंपनी को पैसे की रिक्वायरमेंट हो, तो उसके लिए हम पहले से समझदारी दिखाते हुए सेव करते रहते हैं रिजर्व्स के नाम पे। So it says accomplishment of some public goals and whatsoever profit is gained is divided among its shareholders and restored for the future expansion of the company. कुछ हिस्सा तो हम शेयर होल्डर्स में बांट देंगे, लेकिन कुछ हिस्से को हम रिजर्व करके भी रखते हैं। सो, मैक्सिमम लोग जो भी एसोसिएशन फॉर्म करते हैं कंपनी के नाम पे वो प्रॉफिट्स के लिए करते हैं। बट फिर से एक क्वेश्चन उठता है कि क्या सारी ऑर्गेनाइजेशन, हर एक ऑर्गेनाइजेशन जो भी एग्जिस्टेंस में आती है वो प्रॉफिट के लिए ही आती है, उनका और कोई मोटिव नहीं होता? तो ये बोलते हैं ऐसा नहीं है। कुछ ऐसी self sacrificing kind of organisations भी होती हैं जिनको हम सेक्शन 8 में प्लेस करते हैं। यस, सेक्शन 8 ऑफ companies act 2013 बोलता है कि कुछ ऐसी भी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जिनका मेन मोटिव प्रॉफिट अर्न करने का नहीं होता। फिर फिर क्या होता है? उसका आंसर है उनका मकसद होता है वेलफेयर का, सोसाइटी की वेलफेयर या फिर किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी की वेलफेयर, ये होता है उनका मेन मोटिव। तो उसके कारण ये पर्टिकुलर कंपनीज फॉर्म होती हैं, उन्हें हम सेक्शन 8 कंपनी भी बोलते हैं। और ऑब्वियसली द रीज़न उनको सेक्शन 8 कंपनी बोलने का यही है कि क्योंकि उनका ओरिजिन सेक्शन 8 के थ्रू हुआ है कंपनीज एक्ट के, इसलिए उन्हें सेक्शन 8 कंपनी बोला जाता है। चलिए let's discuss termination of existence. आपको क्या लगता है, एक कंपनी अगर फंक्शंस करना बंद कर दे, ऑपरेशन करना बंद कर दे, तो क्या वो अपने आप एंड हो जाती है? मतलब मैंने 10 दिन तक अपनी कंपनी की बिल्डिंग नहीं खोली, वो सील्ड है, पैक्ड है, तो क्या मेरी कंपनी खत्म हो गई? बिल्कुल ऐसे जैसे आप यहां देख रहे हैं कि खुद को ही हमने क्या किया, दफना लिया। क्या कंपनी भी ऐसे एंड हो सकती है? सोच के देखिए। तो ये बोलते हैं नहीं।
कंपनी का जन्म किसने कराया? लॉ ने कराया। लॉ ने कंपनी को एज एन आर्टिफिशियल पर्सन की पहचान दी है। जब कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन बोला जा रहा है तो वो अपने आप ऐसे कैसे मर सकता है? वो तो तभी मरेगा ना जब लॉ उसे मारेगा। तो यस, कंपनी को एंड करवाना होता है तो हमें लीगली करवाना पड़ता है। ऐसे ही कंपनी बोलने से एंड नहीं हो जाती है या काम खत्म करने से, ऑपरेशन खत्म कर देने से कंपनी एंड नहीं होती है। A company being an abstract and artificial person does not die a natural death. क्या इनका जन्म नेचुरल हुआ था? नहीं हुआ था। हमने लॉ में बोल के इनका जन्म करवाया था, तो इनकी डेथ भी नेचुरली कैसे हो सकती है? वो भी हमें लॉ के थ्रू ही करवानी पड़ेगी। ये लॉ के द्वारा क्रिएट की जाती है, अफेयर्स भी अपने सारे लॉ के अकॉर्डिंग चलाती है और अल्टीमेटली इसकी डेथ भी लॉ के थ्रू ही होती है। ऐसे ही खुद को दफना लेने से इसकी डेथ नहीं होती है। चलिए अब फाइनली हम सम अप करते हैं पूरी इस कॉन्सेप्ट को जो हमने कंपनी के बारे में पढ़ी है इसके फीचर्स के थ्रू। अल्टीमेटली जो बेस्ट डेफिनेशन होगी कंपनी को एक्सप्लेन करने के लिए वो इससे बेहतर और कोई नहीं हो सकती है। सो, कभी भी आपको अगर कंपनी की सबसे अच्छी डेफिनेशन लिखनी हो, this one is the best one. It says a company is a voluntary association for profits with capital divisible into transferable shares with limited liability, having corporate entity and a common seal with perpetual succession. I hope आपको ये पूरी ही डेफिनेशन समझ में आई होगी क्योंकि हमने ये सारे फीचर्स डिस्कस कर लिए हैं। बट फिर भी हिंदी में अनुवाद करना मेरी जिम्मेदारी है, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। ये बोलते हैं कि कंपनी एक ऐसी वॉलंटरी एसोसिएशन है जिसमें लोग खुद से आते हैं, खुद से जुड़ते हैं। क्यों जुड़ते हैं? क्योंकि उनको प्रॉफिट चाहिए होता है, उन्हें प्रॉफिट कमाना होता है। उसके लिए वो क्या करते हैं? वो कंपनी के शेयर्स परचेज करते हैं। शेयर्स क्या हैं? शेयर्स कैपिटल का हिस्सा हैं और इनकी रहती है लिमिटेड लायबिलिटी। साथ में इनकी कंपनी को मिलती है कॉरपोरेट पहचान, मतलब लॉ की नज़र में आर्टिफिशियल पर्सन माना जाएगा इसे, और उसकी खुद की सील होगी और कंपनी हमेशा चलती रहेगी अनलेस एंड अनटिल हम उसे लॉफुली डिस्ट्रॉय या डाई नहीं करवाते हैं। तो it will have perpetual succession. That's it. यहाँ पे खत्म होता है हमारा फीचर्स वाला पार्ट।
I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है। अगर ऐसा है hit the like button. With that channel को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नोट्स चाहिए तो हमें WhatsApp पे कांटेक्ट कीजिए, जो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है उस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। प्लस टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं। वहाँ भी हम बहुत सारी crucial information as well as question bank share करते रहते हैं। So stay tuned, stay healthy. Thank you so much.